विभा ने जल्दी जल्दी घर के काम निपटाए। वह प्रेग्नेंट थी, फिर भी अभी उसे काम करने में कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। काम निपटाने के बाद वो जल्दी से अपने कमरे में जाकर तैयार हुई और पर्स उठाकर अपनी सास के पास जाकर बोली, मम्मी जी, आज मैं मायके जाना चाहती हूँ। उसकी सास उसकी बात सुनकर सकपका गई और कहने लगी, बहू, तुम मायके मत जाओ। यह सुनकर विभा हैरान रह गई। एक ही शहर में उसका मायका था, इसलिए वह बीच बीच में माँ से मिलने के लिए जाती रहती थी। पहले तो उसकी सास ने कभी भी उसे मायके जाने से नहीं रोका था, लेकिन इधर पिछले सप्ताह भर से उसकी सास उसे मायके नहीं जाने दे रही थी। आज तो विभा ने ठान लिया था कि वह मायके जाकर रहेगी। वह जरा गुस्से में बोली, मम्मी जी, आप मुझे मायके जाने से कैसे रोक सकती हैं? मैं ससुराल के प्रति सारे फ़र्ज़ निभाती हूँ तो क्या अपनी माँ से मिलने भी नहीं जा सकती? आज तो मैं मायके जाकर रहूँगी। इतना कहकर वह जैसे ही आगे बढ़ने लगी तो उसकी सास ने उसका हाथ पकड़कर उसे रोक लिया और धीरे से बोली, रुको बहू, जिद मत करो। मैं तुम्हें सच्चाई बताती हूँ कि मैं तुम्हें मायके जाने से क्यों रोक रही हूँ। फिर सास ने ऐसी बात बताई जिसे सुनकर विभा के पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई, क्योंकि उसकी सास ने बताया कि बहू, अभी तुम प्रेग्नेंट हो, इसलिए हम तुम्हें कोई आघात नहीं पहुंचाना चाहते थे, लेकिन तुम अपने मन को मज़बूत करके मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम्हारे भैया भाभी ने मिलकर तुम्हारी माँ को वृद्धाश्रम भेज दिया है। अब तुम्हारी माँ मायके में नहीं है। रवि पता कर रहा है कि वह किस वृद्धाश्रम में है। वह जल्दी उन्हें लेकर घर आने वाला है। फिर तुम्हारी माँ यहीं पर हमारे साथ रहेगी। इसीलिए अभी हम तुम्हें सच्चाई नहीं बता रहे थे। लेकिन आज तुमने मायके जाने की जिद पकड़ ली तो मुझे तुम्हें सब कुछ बताना पड़ा। तुम वहाँ पर जाती, तुम्हें सच्चाई पता चलती तो तुम्हें वहाँ संभालता कौन? कहते कहते उसकी सास की आवाज़ भारी हो गई थी। विभा भी सकपका कर रह गई थी। उसकी आँखों में पीड़ा के मारे आँसू उतर आए और वह कहने लगी कि भैया ने ऐसा क्यों किया? माँ बुढ़ापे में उन पर बोझ बन गई थी क्या? कहते हुए वह बिलखने लगी तो उसकी सास ने उसकी पीठ को सहलाते हुए कहा, बहू, देखो, तुम्हें तुम्हारे आने वाले बच्चे के लिए खुद को संभालना ही होगा। जल्दी ही तुम्हारी माँ मिल जाएगी। तुम चिंता मत करो। विभा तड़प उठी। उसने तुरंत ही रवि को फ़ोन लगाया और कहने लगी कि मुझे मेरी माँ चाहिए। रवि ने उसे समझाया कि मुझे पता चल गया है कि माँ किस वृद्धाश्रम में है। शाम को मैं उन्हें लेकर आऊँगा। तुम चिंता मत करो। विभा की आँखों से आँसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके भैया भाभी माँ के साथ कभी ऐसा व्यवहार भी कर सकते हैं। खैर, शाम को उसकी माँ घर आ चुकी थी। विभा अपनी माँ से लिपट कर रो पड़ी। उसकी माँ की आँखों में भी आँसू थे। विभा अब माँ को अपने पास ही रखकर उनकी देखभाल करने लगी थी। भैया भाभी से वह बहुत नाराज़ थी। विभा की माँ भी बेटी के ससुराल में हँसी खुशी रहने लगी थी, क्योंकि यहाँ पर उन्हें बहुत अच्छा माहौल मिला था। साल भर के बाद ही पता चला कि विभा के भैया का एक्सीडेंट हो गया है और वह अपाहिज हो गए हैं। उस एक्सीडेंट में उसकी भाभी माँ बनने की क्षमता खो चुकी है। शायद माँ का दिल दुखाने की सजा उन्हें इसी रूप में मिल चुकी थी। विभा ईश्वर के न्याय के आगे हैरान थी, लेकिन कोई कर्म ही पूरे करेगा तो उसे फल तो मिलेगा ही। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Life Tells चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन ज़रूर दबाएँ ताकि नई कहानी के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।